So good morning guys, और उनतीस अप्रैल के current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा है, किसे सी आर पी एफ का महानिदेशक डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा ए पी माहेश्वरी को। एक्चुअली इनसे पहले जो आर आर भटनागर थे, दिसंबर में वो रिटायर्ड हो गए। और अभी आर आर भटनागर क्या है, उन्हें जो गिरीश चंद्र मुर्मू है, पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू कश्मीर के, उनका सलाहकार नियुक्त किया गया था, ये भी याद रखना। फिर एक किसे शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के आठ अजूबों की सूची में शामिल किया गया? तो आंसर होगा स्टेच्यू ऑफ यूनिटी को। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की स्टैचू है ये, और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति का भी ख्याति इसे प्राप्त है। एक सौ बयासी मीटर इसकी हाइट है और कहाँ पे है? गुजरात में नर्मदा जिले में। फिर एक किसे आर बी आई का नया डेप्यूटी गवर्नर नियुक्त किया गया था? तो ये बने थे माइकल देवव्रत पात्रा। ये आपको याद होगा कुछ समय पहले विरल आचार्य अपना इस्तीफा दे दिया था, उनकी जगह आए थे ये। वैसे अभी तो देखो याद रखो, आर बी आई में एक गवर्नर होता है और तीन डेप्यूटी गवर्नर होते हैं। जो गवर्नर है वो तो शक्तिकांत दास है पच्चीसवें नंबर के, चार होते हैं डेप्यूटी गवर्नर, लेकिन वर्तमान में बात करेंगे तो तीन ही है। एक तो ये माइकल देवव्रत पात्रा हो गए, एक है पुराने महेश कुमार जैन, एक बी पी कानूनगो है, और बी पी कानूनगो का नाम भी न्यूज़ में था। इनका एक्चुअली अभी रिटायर हो जाते ये, लेकिन एक साल का कार्यकाल इनका बढ़ा दिया गया। और एक और है एन एस विश्वनाथन। अब एन एस विश्वनाथन ने इस्तीफा दे दिया मार्च में, इसीलिए हम कहेंगे तीन ही है अभी वर्तमान में तो। फिर एक किस राज्य में T B free air for every child कार्यक्रम शुरू किया गया था? तो आंसर होगा केरल में। तो इसमें क्या होगा, वहाँ के जो डॉक्टर्स होते हैं उनको ट्रेनिंग दी जानी है। और टी बी डे कब मनाते हैं? तो चौबीस मार्च को मनाया जाता है। फिर है भारत और किस देश के बीच में सहयोग काजिन संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ? तो ये हुआ था जनवरी की बात है, जापान और भारत के कोस्ट गार्ड्स के बीच में हुआ था, ये चेन्नई में हुआ था। और आपको याद होगा जापान का एक कोस्ट गार्ड शिप भी भारत पहुंचा था जिसका नाम था इचिगो। फिर है रायसीन डायलॉग का पांचवा संस्करण, ये कहाँ पे शुरू हुआ था? ये नई दिल्ली में शुरू हुआ था। फिर आपसे पूछा जा रहा है गौतम बुद्ध की विश्व की दूसरी सबसे ऊंची मूर्ति ये कहाँ पे बनाई जाएगी? तो ये गुजरात में बनेगी और इसकी ऊंचाई होगी एक सौ आठ मीटर। पहली जो सबसे ऊंची है गौतम बुद्ध की मूर्ति एक सौ तिरेपन मीटर उसकी लंबाई है, हाइट है, और वो है चाइना में, जिसे स्प्रिंग टेम्पल भी बोला जाता है। फिर है विश्व का सबसे बड़ा रेडियो दूरबीन किसने बनाया है? तो चाइना ने बनाया है, जिसका नाम है फास्ट, यानी कि पाँच सौ मीटर अपर्चर स्फेरिकल टेलीस्कोप। उसका जो व्यास होगा, डायमीटर होगा, वो पाँच सौ मीटर का है, आधा किलोमीटर। फिर है भारतीय नौसेना के लिए विशेष श्रेणी की डीजल तैयार की किसने? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने, आई ओ सी ने। और इस जो डीजल है इसका नाम रखा है high flash high speed diesel. फिर है सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस यानी कि आर्म्ड फोर्स वेटरन्स डे, ये कब मनाया गया? तो ये चौदह जनवरी को मनाया जाता है। और फिर आपको याद होगा पंद्रह जनवरी को ही हम आर्मी डे भी मनाते हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के बाद क्यूबा के पहले प्रधानमंत्री कौन बने? तो आंसर होगा मैनुअल मारेरो क्रूज। मतलब नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के बाद यहाँ पे कोई प्रधानमंत्री नहीं बने थे और अब बने हैं, तो प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा। क्यूबा की कैपिटल वैसे हवाना है, करेंसी है क्यूबा पेसो।
फिर राष्ट्रीय गणित दिवस, ये हमने मनाया कब? बाईस दिसंबर को मनाते हैं। एक्चुअली महान गणितज्ञ थे श्रीनिवास अयंगर रामानुजन जी, उनके जन्मदिन को मनाया जाता है ये। और आपको इनके नाम से याद होगा दो हज़ार उन्नीस का जो रामानुजन पुरस्कार था वो किसको दिया गया था? इंग्लैंड की वॉरविक यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर को। नाम बता सकते हो क्या उनका? एडम हार्पर उनका नाम था। फिर आई सी सी की साल की एक दिवसीय और टी ट्वेंटी टीम में किसे शामिल किया गया? तो स्मृति मंधाना को। एक्चुअली में साल के जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी होती है ना, उनकी टीम बनती है, टी ट्वेंटी टीम और वनडे टीम, तो वही वाली चीज़ है। फिर है भारतीय फार्माकोपिया को मान्यता देने वाला पहला देश कौन सा बना था? तो अफगानिस्तान बना था। फिर है crossing the barriers I got inked, ये जो बुकलेट है इस नाम से, इसको किसने रिलीज किया था, जारी किया था? तो सुनील अरोड़ा ने। ये तेईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। फिर है बेंगलोर गोल्फ चैंपियनशिप का खिताब जीता किसने? अभिनव लोहान ने। फिर है पांच वर्षों में देश भर में कितने हुनर आर्ट हाट खोलने का लक्ष्य रखा है सरकार ने? सौ। अब्राहम कोशी समिति का गठन किस संगठन के द्वारा किया गया? तो आंसर होगा सेबी के द्वारा। सेबी जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरपर्सन है अजय त्यागी। और ये जो अब्राहम कोशी है ना, ये आई I am Ahmedabad के पूर्व प्रोफेसर हैं और इस समिति जो है ये I P F के लिए बनी है, यानी कि investment protection and education fund के लिए। फिर है एप्पल, अमेजन और कौन सी कंपनी ने स्मार्ट होम डिवाइस को और अधिक अनुकूल बनाने के लिए समझौता किया आपस में? तो एप्पल हो गया, अमेजन हो गया और गूगल। गूगल जिसके पेरेंट कंपनी अल्फाबेट है और इन दोनों के सी ई ओ हैं सुंदर पिचाई। बढ़ते हैं आगे। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों में। मैं आपको अभी इसलिए बता रहा हूं क्योंकि लास्ट में जाकर के आप लोग भूल जाते हैं, तो इसको शेयर करना मत भूलना। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के current affairs का भी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला सरकारी अस्पताल कौन सा बन गया है? तो ये उत्तर प्रदेश का है, नाम है इसका किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी। और पहला राज्य आपसे पूछा जाए ना कि किस राज्य में प्लाज्मा थेरेपी शुरू हुई, पहला राज्य कौन सा बना, तो फिर केरल आंसर करना। फिर है एम एस एम ई मंत्रालय में अभी नए सचिव किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा ए के शर्मा को। अभी काफ़ी सारे मंत्रालयों में नए सचिव नियुक्त हुए हैं, तो कल मैंने आपको लिस्ट दे दी थी उसकी, तो वो आप एक बार देख लेना। फिर है अगला प्रश्न, नाबालिगों को दी जाने वाली मौत की सजा समाप्त कर दी है किस देश ने? सऊदी अरब की बात हो रही है। इसके साथ साथ उन्हें किसी अपराध के लिए दस साल से ज़्यादा की जेल की सजा भी नहीं दी जा सकती। और अभी कुछ समय पहले कोड़े मारने की सजा भी सऊदी अरब ने ख़त्म कर दी है। सऊदी अरब जिसकी कैपिटल है रियाद, करेंसी है सऊदी रियाल। फिर है कोविड नाइन्टीन अनुसंधान के लिए विलोकना नाम से एक सर्च इंजन डेवलप किया किसने? आई आई I T यानी कि ट्रिपल I T M के, मतलब Indian Institute of Information Technology and Management Kerala. Vilokana मतलब होता है खोजना। फिर है दवाओं की होम डिलीवरी देने के लिए धनवंतरी योजना शुरू की किस राज्य ने? तो आंसर होगा असम सरकार ने। फिर है सना मीर, ये किस देश की क्रिकेट खिलाड़ी है और अभी इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, तो ये पाकिस्तान की खिलाड़ी है। पाकिस्तान जिसकी कैपिटल इस्लामाबाद है, प्रधानमंत्री इमरान खान तो आप जानते ही और प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी। फिर है सार्क देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों के अभी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस की मेजबानी की होस्ट किया किसने? पाकिस्तान ने। सार्क का मतलब देखो South Asian Association for Regional Cooperation, nineteen eighty five में स्थापना हुई थी। कल मैंने अट्ठावन बोल दिया था तो इसे करेक्ट मैंने वैसे कमेंट कर दिया था, पिन कर दिया था, तो नाइनटीन एटी फाइव होगी। हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है और टोटल मेंबर कंट्रीज हैं इसके आठ। फिर है इम्पैक्ट रैंकिंग जारी की अभी टाइम्स हायर एजुकेशन ने, तो इसमें भारतीय कौन सा भारतीय इंस्टीट्यूट टॉप पे रहा, ये इसका दूसरा संस्करण है, तो आई I T Kharagpur, और वर्ल्ड वाइड वो सत्तावन नंबर पे है। वर्ल्ड में नंबर वन पे है न्यूजीलैंड की ऑकलैंड यूनिवर्सिटी। फिर है रोगियों की सेवा के लिए कर्मी बोट नाम का एक रोबोट तैयार किया किसने? केरल सरकार ने। मतलब जो हॉस्पिटल्स होंगे वहाँ पे, तो जैसे मरीज हो गया कोई कोविड नाइन्टीन का, तो उसे भोजन वगैरह देना है, दवाई वगैरह देनी है, तो वो देने के लिए ये रोबोट यूज़ किया जाएगा। कोई स्वास्थ्यकर्मी नहीं जाएगा उसके पास, नहीं तो वो भी संक्रमित हो सकता है। और इसी तरह से इसी के लिए, इसी पर्पज़ के लिए अभी आई I T रोपड़ ने भी एक वार्ड बोट नाम का एक रोबोट तैयार किया है। फिर है छात्रों के लिए संपर्क बैठक मोबाइल एप्लीकेशन किया किस राज्य ने लॉन्च किया? तो आंसर होगा हरियाणा राज्य ने। तो इसमें अभी लॉकडाउन के समय जो स्कूल वगैरह बंद है तो बच्चे घर पे बैठे हुए हैं, तो कार्टून और फिल्मों के जरिए उनकी पढ़ाई को आसान और इंटरेस्टिंग बनाया जाएगा इस मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू। फिर डेमोक्रेटिक नेशनल पार्टी के सी ई ओ के पद से इस्तीफा दे दिया किसने? तो सीमा नंदा ने। और इस बार के जो नवंबर में चुनाव होंगे अमेरिका में, तो डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से बाइडन संभावित उम्मीदवार है और बाकी रिपब्लिक पार्टी से तो डोनाल्ड ट्रंप है ही सही। फिर है जी ओ क्यू आई आई, ये एक smart tech health care platform है और अभी इसने किसके साथ मिलकर एक एड ऑन हेल्थ कवर शुरू किया है? तो आंसर होगा बजाज आलियांज जनरल इंश्योरेंस के साथ। बढ़ते आगे तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है भारत का सबसे लंबा बांध ये कौन सा है? तो हीराकुड बांध है और ये है कहाँ पे? तो उड़ीसा में है। अच्छा, अगर पूछ लिया जाए किस नदी पे है तो ये महानदी नदी पर है। फिर है गांधी सागर बांध, ये किस नदी पर है? तो ये चंबल नदी में है और है कहाँ पे ये? ये मध्य प्रदेश में है। तिलैया बांध ये जो है वो किस राज्य में है? ये झारखंड में है और ये किस नदी पर है? तो ये बरकर नदी पर है। फिर है चेरथोनी बांध, ये आपका कहाँ पर है? ये आपका केरल में है और ये है आपका पेरियार नदी पे। फिर आपसे पूछा जा रहा है भवानी सागर डैम ये कहाँ पर है? तो ये आपका है तमिलनाडु में और ये खुद भवानी नदी पे है। उजनी डैम ये आपका किस नदी पे है? तो ये है आपका भीमा नदी पे।
और उजनी डैम है आपका महाराष्ट्र में। भागीरथी नदी पे कौन सा बांध है? तो ये है आपका टिहरी बांध और इसकी सबसे खास बात यह है सबसे ऊंचा बांध है ये भारत का और उत्तराखंड में है। चमेरा बांध ये आपका है हिमाचल प्रदेश में और किस नदी पे है? तो रावी नदी पे है। फिर है भारत सरकार ने लोकसभा में बांध सुरक्षा विधेयक यानी कि डैम सेफ्टी बिल कब पेश किया? तो आंसर होगा बारह दिसंबर दो हज़ार अठारह को। फिर आपसे पूछा जा रहा है हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो मूसी नदी के किनारे स्थित है। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है वर्ल्ड टीचर डे कब मनाएं? तो ये हम मनाते हैं पांच अक्टूबर को और इस बार की थीम रही थी हमारी क्या? Young teacher the future of profession. और एक नेशनल टीचर डे भी होता है, वो तो आप सब जानते ही होंगे, इससे जस्ट एक महीने पहले पांच सितंबर को। फिर है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, ये देखो साल में दो बार मनाते हैं, एक तो ग्यारह मई को और एक बारह अक्टूबर को। और थीम क्या रही थी इसकी? Protect birds be the solution to plastic pollution. विश्व प्रवासी पक्षी दिवस को अंग्रेजी में बोलते हैं वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे। फिर है वर्ल्ड सिटीज डे, ये हमने इकतीस अक्टूबर को मनाया और इकतीस अक्टूबर को आप जानते ही हो नेशनल यूनिटी डे भी मनाया जाता है, सरदार पटेल जी की, वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती होती है इस दिन। फिर है विश्व मानक दिवस यानी कि स्टैंडर्ड डे चौदह अक्टूबर को मनाया था और थीम रही थी video standards create a global stage. फिर अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है और थीम क्या रही थी इसकी? Girl force unscripted and unstopped. अब एक सिंपल सा प्रश्न पूछ लूँ मैं आपसे, वैसे आप अंदाजा लगा लोगे क्या पूछा जाएगा आपसे, राष्ट्रीय बालिका दिवस ये कब मनाते हैं अपन। फिर है विश्व डाक दिवस, ये नौ अक्टूबर को मनाया। वर्ल्ड एनिमल डे की बात करेंगे तो चार अक्टूबर को मनाया था। और नेशनल फूड डे ये भी याद रखो चौबीस अक्टूबर को मनाते हैं और सोलह अक्टूबर को मनाते हैं क्या? International food day. Food agriculture organisation की स्थापना हुई थी सोलह अक्टूबर को, इसीलिए। फिर international day of older person ये एक अक्टूबर को मनाया गया। World statistic day, world statistic day ये हम मनाते हैं बीस अक्टूबर को, लेकिन हर साल नहीं मनाते, पाँच पाँच साल के गैप में मनाते हैं। पहले दो हज़ार दस में, फिर पंद्रह में, अब दो हज़ार बीस में मनाएंगे। लेकिन जो नेशनल स्टैटिस्टिक डे होता है यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, वो हर साल मनाते हैं हम भारत में उनतीस जून को। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, हेल्पफुल लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए। इस वक्त आप लोगों के सपोर्ट की, लाइक और शेयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो कम से कम हर स्टूडेंट्स अपने ग्रुप में, एक स्टडी ग्रुप में और अपने कम से कम एक दोस्त को इससे शेयर ज़रूर करें। अच्छा, आप लोगों से आज एक सजेशन मांगा है मैंने, जो हमारा मेन current affairs वाला वीडियो है उसमें, तो आप उसे ध्यान से सुनना और अपना कोई भी सजेशन हो तो ज़रूर देना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों के बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल डिस्कस करेंगे।